नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है भारसरकार के जरिये माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म ट्वीटर को नोटिस भीजा गया था इस नोटिस में ऐसे 1178 अकाउंट्स को ब्लॉग करने को कहा गया था जो किसान विरोध से जुड़ी गलत सूशना फैला कर लोगों को भड़काने का काम कर रहे थे अब ट्वीटर ने 24 घंटे के भीतर इसका जवाब दिया है अमेरिकी अधारित कंपनी ट्वीटर के प्रवक्ता ने कहा कि ट्वीटर पर हमारे कर्मचारियों के सुरक्षा हमारी पहली प्रात मिक्ता है हम भारा सरकार के साथ सम्मान के स्थिती से जुड़े हैं और ओपचारिक बाच्शीत के लिए इलेक्टरोनिक्स और सुषना प्रोदोगी की मंत्री के संपर्क में है ट्वीटर ने भारा सरकार से गैर अनुपालन नोटिस मिलने की बात को कबूला है सुथरों के मताबिक सरकार ने ट्वीटर से 1178 अकाउंट्स जो पाकिस्तानी और खरिस्तानी यूजर्स हैंडल कर रहे थे उन्हें हटाने के लिए कहा था इसके जवाब में ट्वीटर ने अपने ताजा बयान में कहा है कि हम दृत्ता से मानते हैं कि सुषना के खुले और मुक्त अदान प्रदान का सकारातमक वैश्वीक प्रभाव पढ़ता है और ट्वीट्स का प्रभाव जारी रहना चाहिए इस से पहले इलेक्ट्रोनिक्स और सुषना प्रदोगी की मंत्राले ने 31 जनवरी को ट्वीटर को इसी तरह के दूसरे मामलों के लिए 257 ट्वीटर हैंडल को हटाने की लिस्ट भेजी थी जिन्हें ट्वीटर ने ब्लॉक कर दिया था इसके बाद चार फरवरी को किसान आंदोलन के बीच मंत्राले ने पाकस्तान और खलिस्तान का समर्थन करने वाले ट्वीटर हैंडल की एक लिस्ट जारी की सूत्रों के मताबिक इन में से कई ऐसे खाते थे जो सुआचली थे और जिनका इस्तेमाल किसानों के विरोध प्रदर्शन पर गलत सूचना और भढ़काउ सामगरी को साज़ा करने और बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किये जा रहे थे आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ट्वीटर के सीईओ जैक डॉर्सी ने किसान विरोध ही प्रदर्शन के समर्थन में विदेशी अधारित हस्तियों के जरीय किये गए कई ट्वीट्स को लाइक किया था इसे देखते हुए खातों को ब्लॉक करने के सरकार के आदेश की ट्वीटर की अव हेलिणा कई सवाल खड़े करती है विशेशग्यों का मानना है कि भारस सरकार के निवेदन की लगतार अव हेलिणा ट्वीटर को काफी महंगी पड़ सकती है देश में ऐसे मामलों से निपटने के लिए कई कड़े कानून है उन्होंने कहा कि एक टूल किट के सामने आने के बाद ये साफ हो चुका है कि तनाव से जोड़ी साममगरी को प्रसारित करने के लिए अंतर रास्ट रिये सिंडीकेट और पाकस्तान जैसे देशों की भागीदारी है फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ